यह आप देख सकते दोस्तों यह 100 पैसे का है और यह जिलेदी दो पीश 100 पैसे का और यह दो पराथा 100 पैसे का ठीक है मतलब इंडिया का है आप 50 रुपिय का नास्ता है जो आपको अच्छा में मिल जाएगा इसके लिए हम अभी जा रहे हैं नास्ता करने के लिए क्यूंकि यहाँ पे सब दोकान 9 बज़े तक बंद रहता है यह आप लोग देख सकते हो और सिर्फ यहां पे नास्ते के लिए कोई दोकान बंगाली या पकिस्तानी भाई जो सुबह खोलते हैं नास्ते के लिए ठीक है और यहां पे सब दोकान अभी आप लोग देख सकते हो सब दोकान यहां पे बंद है दोस्तों यह आप लोग दोकान देख लिए दोस्तों यह और यह जो बस जार यह सुबस चल लिए यहां का इस पूल बस है ठीके दोस्तों अभी यहां पर सब दो कान फिलाल में बन दिये 9-10 बजे खुलेगा और यह यहां का जो लाइन से देख रहे हो यहां का टेक्सी है ठीके यह आप लोग देख लिए अभी चलते हैं किसी दोकान पर चल के देखते हैं वहां नास्तक कितने रुपय का मिलता है और आप लोग ओमान आ रहे हो तो आप लोग को भी मालूम चल जाएगा यहां पर कितना महाँगा यह कितना नहीं पर कि अप्लोड पहले हैं का आप लोग देख लिए वर्यक्लिए wr output डेकूर थिए यहां पर कितना स्कारा है यहां बीकार इन का अंतना व्यां आप शॉट्यम ओवर इन हो और आप देखशकते दोस्तों वहां से लेखर और यह दिख लिए कितना रोट चमॉरा है अभी यहां का यह गादन है जो बीच में दोस्तों बहुत से लोग बोलते हैं कि गल्फ में जेस भी नहीं के लटा है तो यह आप लोग देख सकते हैं दोस्तों यह यहां का ठीक है मैं भी अभी यहां पे पहली आग देख रहा हूं नई तो यहां पे पंपलान ज्यादा चलता है और यहां पे काम पहुत ज्यादा रहता है लेकिन है आप देख सकते हो यहां पे यहां पे दोस्तोशित और जिस भाई को ओमान आना है तो हमसे कुछ संपर भी कर सकते हैं मैं उनको बता सकता हूं यहां पे कौन सा काम में कितना सेली मिलता है ठीक है और मैं आप लोग यही बोलना चाहूंगा दोस्तों अगर आप लोग ओमान पहली बढ़ आ रहे होना तो आप लोग कम से कम 120-130 रि आपको 30-15 रियाल आपका भस खाने में लग जाएगा ठीक है बाकी खार के आपको अलग से देना परेगा दोस्तों इसलिए आप लोग जो असी रियाल में 100 रियाल में आते होना तो आप लोग मत आये दोस्तों ठीक है इससे अच्छा है आप लोग इंडिया या पकिस्तानी कोई जोब करिये दोस्तों ठीक है असी और सवर्याल में आप लोग मत यह कम से कम आपको 120-130 मिले पहली बाल हेलफर में तब आप आये तो हम लोग अभी चोड़कने वाले हैं बंगाली होटल पे और वहां चल कर देखते हैं वहां नास्ता में क्या क्या है और कितने का मिलता है दोस्तों कि यह आप लोग देख सकते हो यह तूर्की फूट है यहां पर अभी नौ बज़े खुलेगा अभी यह सब बंद है फिलाल में और यहां पर दोस्तों यह पूरा मच्री मार्केट है सामको कभी आओंगा तो मैं आप लोग को देखाऊंगा यहां पे सब यह लो सब्सक्राइब अबलुब से लिए उतना ज्यादा भी भडा का नहीं है तृगे दोस्तों और हम हैं बंगाली भूत अलगर Hoetel पे होई हो हूटर है अप लोग देख लिए हमको अहिं पर जाना है और वहान पे चलकर देख Скरा का नाश्तामी मार्केट चित्ने का नहीं ठी यह आप देख सकते दोस्तों यह 100 पैसे का है और यह जिलेदी जो पीश 100 पैसे का और यह दो फ़रा था 100 पैसे का ठीक है मतलब इंदिया का यह आप संब्यत परचाश रुपीय का नाश्का है जो आपको अच्छा में बिल जाएगा यहां का लिस्ट है यहां पर दोस्तों आप 200-300 पैसे में आराम से नाश्का कर सकते हो क्योंकि यह 100 पैसे का आपको दाल मिल जाएगा और 100 पैसे का आपको यहां पर दो समोसा मिल जाता है अर्श्का है और 100 पैसे का दो फराथा मिल जाएगा और 100 पैसे का यहां एक चाहय मिलते है दोस्तों ठीक है तो यहां नाश्का करने के लिए भी बहुत सब्सक्राइगा न तो आप यहां पर एक टायम नाश्का कर सकते हो ठीक है और आपको अगर एक रियाल है तो एक दिन का खाना आप होटल में खा सकते हो दाल रोटी ठीक है दाल रोटी या चावल खा सकते हो और आपको बिर्यानी खाना है या मटन खाना है कुछ भी खाना है तो आपको एक रियाल लगेगा मतलब आपको एक टाइम का खाना आच्छा खाते हो बिर्यानी खाते हो या मचली या कुछ भी तो आपको एक टाइम का एक रियाल लगेगा तो मतलब इंडिया का आपको 200 रुपिया लग जाएगा ठीक है खाने का और आप रूम पे खाना बना के खाते हो तो आपको 25-20 रिया के खिलाप में वीडियो ज्यादा बनाता हूं लेकिन कुछ भाइलों से मैं पूछा था कि क्या मैं इस पर बोलोग का वीडियो भी डाल सकता हूं तो लोग बोले हाँ आप बोलोग का और फोरोड एजेंट जो करते हैं अपने इंडिया में उसके खिलाप आप दोनों इस पर दाल सकते हो इसलिए मैं पहला ये बोलोग का वीडियो बना के इस पर डाला हूं अगर ये बोलोग आपको अच्छा लगा हो ता आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों वीडियो देखने के लिए धनबाद दोस्तों